जारखन के एक छोटी से गाउ में हरिया अपनी पतनी मीना और बेटी डोली के साथ रहता था हरिया एक मजदूर आदमी था वो सुबह से शाम तक फैक्टरी में मजदूरी करता था तब जाकर वो अपने परिवार को खाना खिला पाता था हरिया जादा पढ़ा लिखा नहीं था लेकिन उसकी इच्छा थी कि उसकी बेटी पढ़ लेकर बड़े ओफिसर बने इसलिए वो दिन रात महनत करता था ताकि उसकी बेटी को किसी चीज़ की कमी ना हो और उसकी बेटी अच्छे से पढ़ लिख सके हरिया के परिवार में सब कुछ साधारन चल रहा था लेकिन कहते है ना कब किसके जीवन में बुरा समय आ जाए कुछ नहीं कहा जा सकता हरिया के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ वो जिस फेक्टरी में काम किया करता था उसे उस फेक्टरी से निकाल दिया गया इस वज़े से उसकी नोकरी चली गई हरिया इससे बहुत परिशान था कि अब उसका घर कैसे चलेगा वो बहुत ही उदास मन से अपने घर जाता है और अपनी पतनी से कहता है मीना आज मेरी नोकरी चली गई आज मुझे मालिक ने फेक्टरी से निकाल दिया जी आप कैसी बाते कर रही हो जी आपकी नोकरी चली गई लेकिन आपके मालिक ने आपको क्यों निकाला आप तो फेक्टरी में बहुत लगन से काम करते थे मालिक ने कहा कि अब फेक्टरी में बड़ी बड़ी मसीने आ गई है तो हमारी उन्हें कोई जरोत नहीं है अब सो मजदूरों का काम एक मसीन ही कर लिया करेगी इस बज़े से मेरे साथ साथ सभी मजदूरों को वाँ से निकाल दिया गया मेरी भी नौकरी चली गई अब मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ मैं जो कमाता था उसी से हमारा घर चलता था अब न जाने क्या होगा जी चटपूज़ का तैवार भी तो आ रहा है मुझे वरत भी करना है तुम बिल्कुल सही कह रही हो चटपूज़ का तैवार भी आने वाला है पिछले साल मैंने डोली से कह दिया था कि अगले साल कपड़े दिलवाऊंगा अगर इस पार भी मैंने उसे कपड़े नहीं दिलवाएं तो मुझे गुस्सा हो जाएगी मुझे कैसे भी करके कुछ न कुछ काम ढूणना ही होगा जिससे मैं अपने बेटी के लिए नए नए कपड़े और मिठाईयां ला सकूँ कोई बात नहीं जी आप इतना टेंशन मत लीजिए अगर आपको छटपूजा तक कोई दूसरे नौकरी मिल गई तो आप डॉली के लिए कपड़े ले आना वरना कोई बात नहीं अब वो समझदार हो गई है हम उसे समझाएंगे तो समझ जाएगी आप इतनी चिंता मत कीजिए अब मैं क्या काम करूँगा जिससे मैं अपना घर चला सकूँ मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा अगले दिन हरिया सुबस उड़कर ये काम ढूड़ने चला जाता है वो एक दुकान पर जाकर वहां की मालकिन से कहता है मालकिन आपकी दुकान पर कोई काम है तो आप मुझे बता दीजे मैं वो कर लूँगा भाई साब आपकी दुकान पर कोई काम है तो बता दीजे मैं वो कर लूँगा अरे नहीं नहीं भाईया यहां कोई काम नहीं है आप चले जाए यहां से हरिय को कोई भी काम नहीं मिलता है और छट पूज़ा का दिन भी नजदीक आ जाता है वो बिचारा बहुत परिशान हो जाता है तबी उसका दोज सूरज आता है और वो हरिय से कहता है और भाई क्या चल रहा है क्या बताओ यार मेरी तो नोकरी ही चली गई है छट पर भी आ गया है अब मैं अपनी बेटी को कोई तोफा नहीं दे पाऊंगा एक काम कर मैं ना एक सेट को जानता हूं उनके पास चले जा क्या पता कोई काम मिल जाए धन्यवाद भाई तुम उनका पता दे दो मैं आज सामे उनके पास जाता हूं हरिया सेट से मिलने के लिए जाता है लेकिन सेट के नोकर उसे अंदर नहीं जाने देते तो हरिया परिशान होकर वहीं घूमने लगता है तब ये बालकनी से सेट हरिया को देख लेते हैं वो हरिया को परिशान देखकर नीचे आते हैं और कहते हैं अरे तुम ऐसे सड़क पक्यों घुम रहे हो मैं काफी समय से तुमको देख रहा हूँ तुम कुछ परिशान भी लग रहे हो अगर तुम्हें कोई दिक्कत है तो तुम मुझे बता सकते हो क्या पता मैं तुमारी कोई मदद कर सको हाँ साहब अभी कुछ दिन पहले ही मेरी नोकरी चली गई है और हमारा चट का तेवहार भी आ गया है आपको तो पता ही है चट पर्व का तेवहार हम बिहारियों के लिए कितना मैने रखता है मुझे अपने बीवी बच्चों के लिए कपड़े और मिठाईया लेनी है मेरी बीवी बरत रखेगी तो मुझे उसके लिए बरत का समान भी लेकर जाना है लेकिन मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं चट पुजा की समगरी अपने पत्नी को दिलवा सकूँ जिससे वो अपना प्रत पूरा कर सके मैंने अपनी बेटी को भी वादा किया था कि इस बार मैं उसको नए कपड़े दिलवा कर लाओंगा लेकिन मैं उसे नए कपड़े कहां से ले कर रहा हूं मेरे पास तो एक भी रुपए नहीं है देखो अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी सारी समस्या दूर कर सकता हूं दरसल मुझे तुम्हारे जैसे आदमी की बहुत जरूरत थी मैंने एक मनत मांगी थी और वो पूरी हो चुकी है मुझे अपनी मनत पूरी करने के लिए चट पूजा करनी है लेकिन तुम तो जानते हो मैं इतना अमीर आदमी हूं इसलिए ये सब मुझे नहीं हो पाएगा इसलिए मैं चट पूजा नहीं कर सकता और ऐसा कहा जाता है कि हम अपने मनत का कारिये और परसाद चढ़ाना किसी और से भी करवा सकते हैं अगर तुम चाहो तो मेरी पूजा तुम कर दो बदले मैं तुमें पैसे और कपड़े दे दूँगा लेकिन तुमें मेरा ये बरत करना होगा क्या तुम कर पाओगे तुमें लेट लेट कर घाट तक जाना होगा साहब, आपकी तरब से मैं ये बरत जरूर करूँगा मैं पूरे बिधी वीधान से पूजा करूँगा आपको कोई दिक्कत नहीं होगी आपकी मनुकामना पूरी हो गई है तो उसकी पूरती के लिए मैं ये बरत जरूर करूंगा आप मुझे कुछ पैसे एडवांस दे दीजिये, ताकि मैं अपने परिवार के लिए ब्रत का समान खरीद सकूँ हर्या वो पैसे लेकर अपनी पतनी को दे देता है, पैसे देते हुए वो अपनी पतनी से कहता है ये लो पैसे और तुम अभी जाकर समान लेकर आओ और डोले के लिए भी नए कपड़े ले आना और साथ में पूजा का समान भी ले आना इस बार की छट पूजा हम बहुत धुमधान से मनाएंगे खट माता की किरपा से हमारी मनोगामना पूरी हो गई है मीना, आज मुझे एक सेट मिले थे, उन्होंने मुझे कहा कि मैं चट पूजा का बरत उनके बदले करूँ उन्होंने मनत मांगे थी जो पूरी हो चुकी है पर वो तो अमीर आदमी है तो शलक पर लेट लेट कर कैसे जा सकते हैं और ना ही उनसे वुवास रखा जाएगा उनकी तवियत खराब हो जाएगी ना इसलिए उन्होंने मुझे कहा है ये बरत करने के लिए बदले में मुझे पैसे देंगे ये आप कैसी बाते कर रही है चट पूजद का मनत उतारना तो बहुत कठिन होता है आप ये बरत कैसे कर पाएंगे नहीं पागल मुझे ये बरत करना ही होगा इस बरत की वज़े से तो आज मेरे इक्छा पूरी हुई है अब मैं ये बरत तो जरूर करूँग से तयार हो जाता है और परिवार सही सेट के घर चला जाता है और वहां से लेट लेट कर वो छट घाट तक पहुंचता है फिर जैसे की छट पूज़ा में होता है वो पानी में स्नान करता है और खड़े होकर सूरे की पूज़ा करने लगता है सेट भी बीच-बीच में आकर हर्या को देख लेता था और उसको बीच बीच में पूजा का सामान भी दे दिया करता था वही बगल में हर्या की पतनी भी अपनी पूजा कर रही थी हर्या बड़ी ही महनत से ये वरत पूरा कर लेता है जब हर्या ये वरत पूरा कर लेता है तो फिर सेट उसे बदले में बहुत सारे पैसे दे देता है जिसे पाकर हर्या के घर में भी खुशिया आ जाती है उन पैसों से हर्या अपनी एक छोटी सी चाई की दुकान लगा लेता है जिसे उसकी रोज की अच्छी खासे कमाई हो जाती है वो हाँ चोड़कर छट मईया का धन्यवाद करते हुए कहता है हे चटी मईया मैंने भले ही ये पूजा सेट की तरफ से की थी लेकिन फिर भी आपने उसका फल मुझे दिया मैं वादा करता हूँ जब तक जीवित रहूँगा हर साल आपका बरत करूँगा बस आप इसी तरह मेरे घर में खुशिया बनाए रखना माता तभी देवलोग में बैठी चटी मईया अपनी आखे खोलती है और कहती है मैं तुम्हारे इच्छा भी अवश्य पूरी करूंगी हरिया तुम बस सच्छे मन से मेरा नाम ले लिया करना तुम जैसे भगतों को देखकर मुझे बहुत खुशी होती है उस दिन के बाद चे हरिया के जीवन में कभी भी कोई दुख नहीं आता वो अपनी बीटी का एड्मिशन भी एक बहुत बड़े स्कूल में करवा देता है जिससे उसके सारे सपने पूरे हो जाते हैं और अब वो अपना जीवन खुशी खुशी व्यतीत करने लगता है मेरे प्यारी दोस्तों आज चुमें आपको कान सुनाने जा रही हूँ वो कहानी है परी के जादोई घर की तो चलिए दोस्तों कहानी देखते हैं नेहा अपनी मा उर्मिला के साथ रहती थी और दो साल पहले नेहा के पिता की किसी गंभीर बिमारी के कारण मौत हो गई थी जिसके कारण नेहा और उर्मिला को बहुत दुख हुआ गाउं में कोई भी विचारी उर्मिला की मदद नहीं करता नेहा किसी तरह अपना और अपनी मा का गुजारा कर रही थी नेहा एक पालर में काम किया करती थी वहाँ पर और भी कह लड़किया थी लेकिन वो नेहा से हर बक चिरती थी क्योंकि उस पालर में सरिफ नेहा ही अच्छा मेकप करती थी और मालकिन नेहा से हमेशा प्यार से बात करती थी बाकी सारी लड़कियों से गुस्से में बात किया करती थी वो दोनों लड़किया नेहा को हमेशा पालर से निकलवाने की सोस्ती रहती थी और पालर की मालकिन, शिल्पा और रानी को पैसे दे देती तो वो फाल्तु खर्चे में उड़ा देती और नेहा को पैसे मिलते तो वो अपने घर में समाल कर रख देती थी क्यूंकि नेहा के पिता की मृत्यू के बाद उसकी मा का ध्या नेहा ही रखती थी नेहा हर रोज की तरह सुबा पालर जाती और शाम को पालर से घर लोटती नेहा के पास बहुत कम कपड़े थे नीहा के पास पैसे होने के बाद भी वो अपने लिए कपड़े नहीं खरीटती थी क्योंकि नीहा को अपना एक बड़ा सा ब्यूचि पालर खोलना था और उसको पता था कि एक ना एक दिन उसका ये सपना जरूर पूरा होगा ये बाद शिल्पा और रानी को भी पता थी इसी बात को लेकर वो नेहा को हमेशा चिडाती रहती थी कि वो इतने गरीब है और पालर कैसे खोलेगी ये सब सुनकर नेहा का मन बहुत उदास हो जाता है शिल्पा और रानी दोनों नेहा के घर के बगल वाले घर में ही रहती थी शिल्पा और रानी उसका बहुत मजाक उड़ाया करती थी तब भी नेहा उनको कुछ नहीं कहती थी क्योंकि उसको पता था कि इससे उसका समय बरबाद हो रहा है वो यही सोचकर अपने काम पर ध्यान दे रही थी एक दिन बहुत तेज बारिश आ जाती है और नेहा के घर में पानी भर जाता है फिर नेहा बारिश का पानी निकाल रही होती है और उसकी मा उससे कहती है बेटा हमें टूटे फूटे घर में कब तक रहना पड़ेगा मा मैं मेहनत करके एक ना एक दिन अपना एक बड़ा सा घर और एक अच्छा सा पालर खोल लूगी हाँ बेटा तुम बिल्कुल सही कह रही हो अगर तुम मैंनत करोगी तो तुम कुछ भी चीच खरीद सकती हो निहा का हाथ बड़ाने के लिए उर्मिला दूसरों के घरों में भी काम किया करती थी उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था क्यूंकि उसके बेटी अकेले ही मैंनत करती थी और पूरा घर चलाती थी इसलिए उसने भी घरों में काम करना चालू कर दिया निहा और उर्मिला काम करके अपने पैसे जोड़ कर रखते थे अब दोनों ही मैंनत कर रहे थे उन दोनों को ये पता था कि एक दिन उनका मैंनत का फल जरूर मिलेगा ऐसे ही एक दिन उनके घर पर विश्णु नाम का एक आदमी आता है और कहता है उर्मिला तुम मेरे पैसे कब वापस करोगे जो तुमने मुझे उधार में लिये थे लेकिन अंकल हमने तो आपके सारे पैसे लोटा दिये थे नहीं बेटा इनके थोड़े से पैसे रहते हैं क्यूंकि मैंने इनसे दुबारा घर चलाने के लिए पैसे लिये थे अच्छा मा मैं अभी नंकल को पैसे निकाल कर दे दीती हूँ फिर निहा विश्णू को पैसे दे देती है और विश्णू वहाँ से चला जाता है ऐसे ही दिन बीटते गए और एक दिन निहा की मा की तबिद बहुत खराब हो गई जिसके बाद निहा अपनी मा को हॉस्पिटल ले गई और डॉक्टर ने उनको दवाई दे दी जिसके थोड़े समय बाद उर्मिला घर आ गई आदे से ज़्यादा पैसे उर्मिला के इलाज में लग गए मा अब आप काम करने नहीं जाओगी क्योंकि रॉक्टर ने मना किया है बेटा लेकिन तू तो दिन रात मेहनत करती है मैं तुझे ऐसे नहीं देख सकती मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि मेरी बीटी काम पर जा रही है और मैं घर पर ही बैठूं मा मैंने मना कर दिया ना आप काम पर नहीं जाओगी तू नहीं जाओगी फिर नेहा अपनी मा को दवाई देकर पालर चली जाती है और शाम को जब वो पालर से लौट रही होती है तो उसको बगीचे में एक परी खड़ी दिखती है और वो परी को देखकर हैरान हो जाती है जिसके बाद नेहा परी के बास गई और उससे बोली अरे तुम तो परी ही हो ना आप यहां क्या कर रही हो मुझे रानी परी ने प्रित्वी लोग पर गरीबों की मदद करने के लिए भेजा है अगर तुम्हारी कोई परेशानी है तो मुझे बताओ शायद मैं तुम्हारी कोई मदद कर दूँ हाँ जरूरत तो है पर क्या आप मेरी सच में मदद करोगी हाँ हाँ मैं तुम्हारी मदद जरूर करोगी तुम अपने परेशानी तो बताओ मुझे मेरी एक मा है जो बहुत बिमार है और हमें एक छोटे से घर में रहते हैं जब भी बारिश आती है तो सारा पानी घर में भर जाता है हमें बस एक घर के जरुवत है और मेरा एक सपना भी है कि मैं अपना एक बड़ा सा पालर खोलू लेकिन मेरे पास इतने पैसे है ही नहीं अच्छा, तो तुम उदास मत हो मैं तुम्हें घर भी दूँगी और तुम्हारा एक पालर भी खोल दूँगी इतना सुनकर निया बहुत खुश हो जाती है और परी ने अपने जादू से ही उसका घर बना दिया और उसे के बगल में एक पालर भी नहा अब तो तुम्हारे पास एक जादूई घर और एक पालर है जिसमें तुम्हारे जुरत के सारी चीजे होंगी तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया परी तुमने मेरी बहुत मदद की है मैं ये कभी नहीं भूलूंगी उसके बाद नेहा अपनी मा को अपने जादोई घर के पास ले जाती है और मिला भी ये देखकर बहुत खुश होती है और दोनों उस घर में चले जाते है वो कर दिखने में बहुती बड़ा और अच्छा था और उसमें जरुवत की सारी चीजे थी अब नेहा का अपना खुद का भी पालर था लेकिन जब शिल्पा और रानी को ये बात पता चलती है कि नेहा काम पर नहीं आ रही है उन्हें कुश ठीक नहीं लगा शिल्पा और रानी दोनों पता करते करते रानी के नए वाले जादुई घर में पहुँच गए जिसके बगल में एक पालर था जिसमें नेहा कुश लोगों को तयार कर रही थी ये देखकर शिल्पा और रानी दोनों हैरान रह जाती है और दोनों नेहा के पालर में मिलने चाती हैं और उससे कहती है अरे नेहा ये तुम्हारा पालर है हाँ हाँ शिल्पा ये मेरा ही पालर है अरे ये तो बहुत बड़ा और अच्छा पालर लग रहा है ये सब कैसे हुआ फिर नेहा शिल्पा और रानी को उस परी के बारे में बताती है और उन दोनों को उस बगीचे में भेज देती है ठीक है नेहा इतना कहकर शिल्पा और रानी दोनों उस बगीचे में जाती है और परी को अपने सारे जुरते बता देती है लेकिन परी को उनकी बाते ठीक नहीं लगती फिर वो जादू से अपने मन में सोच कर देखती है कि ये दोनों जूट बोल रही है और लालच के चलते अपना एक घर माग रही है और परी ने उन दोनों को सबक सिखाने का सोचा फिर परी उन दोनों को एक-एक घर दे देती है वो घर बाहर से दिखने में तो बहुत ही सुन्दर और बड़ा था जैसे ही वो दोनों अपने अपने घर में गए तो उन्होंने देखा कि उनके कमरे तो बहुत छोटे हैं और नेहा के घर जैसी कोई भी सुभीदा उपलब नहीं है और घर के अंदर जाते ही दोनों पर गोवर की बारिश हो जाती है। इसके बाद दोनों अपने घर से भाग के बगीचे में पहुची और परी इसे बोली परी परी इस घर में तो कुछ भी नहीं है। लेकिन परी हमने तो आपसे नेहा जैसा घर मांगा था ना लेकिन ये तो बहुत छोटा सा घर है और इसमें कोई भी सुभी दौपलब नहीं है ये मैंने जानबुच कर किया मैंने अपने शक्तियों से देख लिया था कि तुम्हारे पास पैसों की कोई कमी नहीं है तब भी त तुम्हारे साथ इससे भी बुरा होगा ये सुनकर शिल्पा और रानी को अपने गलती का एहसास हो गया इसके बाद उनको लगा कि अब उन्हें नहा से माफी मांग लेनी चाहिए जिसके बाद रानी और शिल्पा दोनों नहा के घर जाती हैं हमें माफ कर दो नहा हमसे कुछ भी नहीं था हमें माफ कर दो इसके बाद निहां उन दोनों को माफ कर देती हैं और वो लोग साथ साथ रहने लगते हैं और साथ ही पालर में काम करते हैं तो दोस्तों इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए अगर आपको कहानी एच्छी लगी हो, तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शियर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपने भी तक हमारे ZORA TV चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो नीचे दिये हुए लाल बटन को दबा कर अभी सब्सक्राइब कर लें। इसी के साथ आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं नई कहानी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।